नमस्कार, मैं हूँ प्राची खंडेलवाल। देखिए, आज हम जनता से ये जानेंगे कि मोदी सरकार का जो दो बार का कार्यकाल है उसमें जनता ने क्या-क्या बदलाव महसूस किए हैं, मोदी सरकार ने क्या-क्या बदलाव किए हैं। दो बार के मोदी सरकार के कार्यकाल में आपको क्या-क्या बदलाव नजर आए हैं?
मुझे मोदी जी के का कार्यों में बहुत सारे बदलाव नज़र आए हैं। पहला बदलाव जो राम मंदिर का इशू कितने टाइम से चल रहा था वो सोल्व हुआ है और हमारी जो इंडिया की इकनॉमी थी जो अब फिफ्थ रैंक पे आ चुकी है और आने वाले टाइम में वो जल्द ही थर्ड पोजीशन पे भी आने वाली है। और इसके अलावा जो तीन सौ सत्तर धारा चल रही थी कश्मीर में वो भी उन्होंने हटाई है। वहाँ पे जो पंडितों को उन्होंने सम्मान दिलाया है और घरों घरों में उन्होंने गैस भी प्रोवाइड करवाई है, जो काफ़ी अच्छा बदलाव नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से हर किसी को वो इक्वालिटी मिल पा रही है। तो आने वाले टाइम में मुझे लग रहा है मोदी सरकार दोबारा आएगी।
वैसे तो बहुत सारे बदलाव आए हैं। सबसे बड़ा तो राम मंदिर बन गया है हमारे लिए, आर्टिकल 370 हट गया है, इंडिया की स्ट्रॉन्ग पोजीशन हो गई है वर्ल्ड के अंदर, हमारी इकोनॉमी फिफ्थ पोजीशन पे आ गई है।
आपको लगता है तीसरी बार भी मोदी सरकार आई?
ज़रूर आएगी।
मैं राय ऐसी है कि काम बहुत सारे हुए हैं पिछले दो टर्म में। अगर हम मेजर चेंजेस देखें, हमारे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी डेवलप हो गई है कंट्री में, हमारी इंटरनेशनल रिलेशंस जो थे वो स्ट्रांग हो गए हैं और बाकी तो जो सोशल इश्यूज़ हैं वो कवर हो ही गए हैं। ट्रिपल तलाक का हो गया है और आपका भी इसका आर्टिकल 370 का भी हुआ है। तो ये।
अ, सब अच्छा चल रहा है। मोदी सरकार ने काफ़ी डेवलपमेंट किया है। आप स्पेस में देखिए, we are the first one to land in moon. अब हमारा जो मिशन था वो वहाँ पे मून पे सबसे पहले हुआ और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे बहुत अच्छे हो गए हैं पिछले दस साल में, मैंने मतलब खुद उसको महसूस किया है। और उनका जल, उनका वाटर टू एवरी विलेज, वो बहुत अच्छा प्रोग्राम मुझे लगा। और हर हर सेक्टर में उन्होंने काफ़ी ग्रोथ करी है। इकोनॉमिकली देखा जाए या आप सोशली देखें, ये दे आर द बेस्ट.
सबसे बड़ी बात तो ये है कि आज के डेट में हमारी ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बहुत ही अच्छी हो गई है। और इस बार भी मतलब जो भी मैं वोट करूँ या इस बार जो सरकार आएगी वो मोदी सरकार आएगी, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये है कि जितने भी क्राइम है वो भी डेवलप मतलब उस पर भी कंट्रोल है, ट्रांसपोर्टिंग भी हमारी अच्छी हो गई है। उसके बाद इन्होंने मोदी सरकार ने एक तो सबसे बड़ी बात इतने लेट अयोध्या का जो केसेस चल रहे थे वो उन्होंने रिजॉल्व करवाया।
हाँ, मैं मुझे भी सबसे इम्पोर्टेंट तो ये है कि एक तो इन्होंने अयोध्या में राम मंदिर बनवाया है जो कि बहुत टाइम से चला आ रहा था। दूसरा मुझे लगता है कि आर्म्ड फोर्सेस जो हमारी मिलिट्री की है जो, उनको भी उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया है वेपन्स और ये सब प्रोवाइड करके, जो कि पहले उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था हम लोग का। प्लस उन्होंने कश्मीर में जो थ्री सेवेंटी रिमूव करवाया है आर्टिकल, वो भी एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि वहाँ पे बहुत टेररिज्म था, बहुत इश्यूज़ चल रहे थे। प्लस हम लोग का जो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ है, रोड्स और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्होंने वो किया है। प्लस अब आज के टाइम पे एक उनका चल रहा है कि वो हर घर छत का वो जो है निर्माण, वो उसमें वो काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं, काफ़ी उसमें डेवलपमेंट में वो कर रहे हैं कि जितनी भी पॉवर्टी के जहाँ पे लोग हैं वहाँ पे उनको वो लोग घर प्रोवाइड करेंगे, जो कि बहुत ही बड़ा और बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। तो मुझे लगता है कि बीजेपी सरकार बहुत अच्छा कर रही है, लास्ट टेन ईयर्स में बहुत अच्छा किया है एंड इस बार भी वो अगर आती है तो और भी ज़्यादा इंडिया में डेवलपमेंट होगा। हमारी इंडिया की इकनॉमी बहुत ज़्यादा अच्छी डेवलप हुई है, तो आई थिंक bjp को ही इस बार आना चाहिए।
बदलाव पूछें तो जी बदलाव ही बदलाव है। आप रोड्स ले लो, आप रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर ले लो, आप एयरपोर्ट्स ले लो, कुछ भी बदलाव ही बदलाव है। दस साल में हिंदुस्तान बिल्कुल पूरी तरह से चेंज हो गया है। आप हॉस्पिटल ले लीजिए, आप सर्विसेज ले लीजिए, आप लॉ एंड ऑर्डर ले लीजिए। यूपी का देखिए कितना बिल्कुल चेंज हो गया है। मतलब दस साल में कंट्री बिल्कुल चेंज हो गया है, मैं तो ये बोलूँगा।
तो आपको लगता है तीसरी बार भी मोदी सरकार ही आएगी?
बिल्कुल आएगी, कोई ऑप्शन ही नहीं है। और उन्होंने काम इतना किया है कि they deserve to be back.
मुझे लगता है काफ़ी बदलाव आए हैं जब से मोदी जी आए हैं तब से तब से जो महिलाएँ हैं वो अपने आप को भी सेफ फ़ील कर रही हैं और जो इतने सालों पुराना काम पेंडिंग अयोध्या का राम मंदिर था उसमें हिंदू और मुस्लिम लोगों में आपस में बहुत लड़ाई झगड़े होते थे जो कि अब नहीं हो रहे जब से मोदी जी आ गए हैं और उन्होंने राम मंदिर भी बनवा दिया है जिसकी वजह से वहाँ के लोग हम मतलब हम सबको बहुत खुशी हो रही है और उज्जैन स्कीम भी उन्होंने लागू कराई है जिससे महिलाएँ बाहर मतलब गाँव की जो महिलाएँ होती थी वो बाहर जाके लकड़ी लेके आती थी फिर खाना बनाती थी। अब ऐसा नहीं है उन्होंने हर घर गैस का वो करवा दिया जिसकी वजह से उनको अब ये ये समस्याओं का वो समस्याएँ समाधान हो गया है। और मेरे हिसाब से मोदी जी ने बहुत अच्छे काम और भी किए हैं जैसे कि तीन तलाक जैसे मोमडन्स में होते हैं कि तीन बार तलाक बोलने पे तो उनके वो हो जाता था तलाक हो जाता था पर अब ऐसा नहीं है ऐसा कोई करता है तो सीधा उनको जेल हो जाती है। और उसके बाद भारत की जो इकोनॉमिक है आज फिफ्थ नंबर पे है। और धारा तीन सौ सत्तर भी मोदी जी ने ही हटाया है।
ये तो था सिर्फ एक मुद्दा, लेकिन ऐसे ही और मुद्दों पर देश की जनता क्या सोचती है इस बारे में कनेक्ट करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए News Connect.